Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. IPMAT की क्लासेस चल रही हैं, टॉपिक चल रहा है अलजेब्रा। आइए करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो यहाँ पे दिया गया है क्वेश्चन में आपको x minus one plus root three upon one minus root three equals to zero और x minus one upon y equal to zero दिया गया है। तो आपको पूछा गया है what is the value of x की पावर फोर प्लस वाई की पावर फोर। देखिए बच्चों, क्योंकि आपको यहाँ पे इक्वल टू ज़ीरो है, इसका मतलब आप क्लियरली ज़ीरो के इस तरफ ले जा करके x की वैल्यू निकाल सकते हैं। So here the x will be one plus root three upon one minus root three. तो ये x की वैल्यू आ गई। और दूसरी एक्सप्रेशन जो आपको दी गई है x minus y equal to zero, तो आप यहाँ से ईजिली y निकाल सकते हैं, बट बेटर रहेगा कि आप x को पहले सिंप्लीफाई कर लो, मतलब आपको रेशनलाइज करना पड़ेगा। तो बेटा ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, रेशनलाइज करते हैं, ठीक है।
हम्म।
One plus root three upon one minus root three, तो बेटा इसको रेशनलाइज करेंगे तो it will be again one plus root three upon one plus root three. Now x equals to a plus b का whole square, so it will become one plus root three square upon a plus b, a minus b, a square minus b square, so one minus root three square. Clear? So x equals to, यदि इसको ओपन कर दूं मैं, यस बेटा,
हम्म। कुछ नहीं।
okay, one plus root three square open कर दूं तो one a square plus b square, root three का square three and two a b मतलब two into one into root three, so it will become two root three. Now here one minus three become minus two, तो x की वैल्यू हो जाएगी x equal to four plus two root three upon में वन माइनस थ्री माइनस टू। तो x इक्वल्स टू, यदि यहाँ से मैं टू कॉमन ले लूँ तो कितना आ जाएगा, two plus root three divided by minus two, तो टू से टू कैंसिल हो गया, मतलब ऑल टोटल हमारे पास जो आंसर आ गया x equal to negative sign two plus root three. देखिए बेटा हमारे पास ये x आया है, बहुत काम का है। हमारे पास दूसरी चीज़ क्या है, जो एक्सप्रेशन दिया है x minus one upon y equals to zero करके दिया हुआ है। So we can write x equal to one by y and y equal to one by x. तो यहाँ से एक नई चीज़ शुरू हो गई, हमको वन बाई एक्स निकालना पड़ेगा बिकॉज हमको y चाहिए है। बोलिए बेटा, क्लियर कि नॉट क्लियर?
हम्म।
तो हमें y चाहिए है, तो y is equals to one upon x और x आया है minus of two plus root three, तो मैं माइनस को ऊपर कर देता हूँ और यहाँ plus two plus root three.
Sir इसको ऐसे नहीं कर सकते थे, x minus one is equal to y opposite में चला जाता बस।
हाँ तो बात तो वही है ना बेटा, एक ही चीज़ है।
X minus one is equal to y.
नहीं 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 नहीं, कैसे चला जाता है बेटा, इसके नीचे वन है ना, तो एलसीएम करना पड़ता ना आपको, ठीक है।
समझ रहे हैं बेटा? आप y को ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई नहीं कर सकते हैं डायरेक्ट, एलसीएम करना पड़ेगा तब कर पाएँगे।
हम्म।
क्लियर हुआ?
हम्म।
हम्म। भाई x के नीचे अपॉन में वन है ना, तो कैसे हो जाएगा बिना एलसीएम किए?
हाँ।
पहले एलसीएम करना पड़ेगा तब तो y जाएगा। ऐसा नहीं होता कि एक टर्म बैठा हुआ है दूसरे टर्म का आप ज़ीरो के साथ पहुंचा दो।
हम्म।
ठीक है, क्लियर कि नॉट क्लियर?
हम्म। हाँ।
चलिए, सो यहाँ पे देखिए y की value minus one upon two plus root three है। नाउ सो इसको रेशनलाइज करेंगे तो y equal to minus one upon two plus root three multiply by two minus root three upon two minus root three. So ये हो जाएगा बेटा, मल्टीप्लाई माइनस साइन का करूँगा तो रूट थ्री माइनस टू, मतलब जो पॉजिटिव हो नेगेटिव हो जाएगा, जो नेगेटिव हो पॉजिटिव हो जाएगा। And here it will be four minus three, so root three minus two upon one. Clear? तो ये y की वैल्यू आ गई root three minus two, this is the value of y।
हम्म।
अब हमारे पास x भी आ चुका है और हमारे पास y भी आ चुका है और हमें निकालना है x की power four plus y to the power four. तो चलिए सॉल्व करते हैं। हमारे पास चाहिए है वैल्यू x की पावर फोर प्लस y की पावर फोर। तो x की वैल्यू हमारे पास आई है negative of two plus root three, ये आई है वैल्यू x की, whole to the power four plus y to the power four आई है वैल्यू y की under root three minus two. Clear बेटा?
हम्म।
होल पावर फोर, देख लीजिए y की वैल्यू भी निकाली under root three minus two. Done.
हम्म।
अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले माइनस की पावर इवन नंबर है तो तो प्लस हो जाएगी, मतलब कुल मिला के टू प्लस रूट थ्री की होल पावर फोर ही बचेगा, और ये under root three minus under root two की होल पावर फोर। अब इसको सॉल्व करने के लिए आप एक काम करिए, टू प्लस रूट थ्री की होल पावर टू का कंप्लीट पावर टू, क्योंकि होल स्क्वायर होल होके टू टू ज़ा फोर ही हो जाएगा।
हम्म।
सिमिलरली यहाँ पे रूट थ्री माइनस टू की होल पावर टू और उसका भी होल पावर टू। अब इसको ओपन कर लें तो A square plus B square plus two A B C, तो A square four root three का स्क्वायर थ्री और टू ए बी यानी कि two into two into root three, two A B. Similarly और यहाँ पे होल स्क्वायर लगा दीजिए। सिमिलरली यहाँ पे रूट थ्री का whole square three plus two का whole square four minus two into two into root three का होल स्क्वायर। चलिए सॉल्व कर देता हूँ।
हम्म।
तो four plus three seven plus four root three का होल स्क्वायर और four plus three seven minus four root three का होल स्क्वायर। क्लियर? क्लियर है?
हम्म।
क्लियर है बेटा?
हाँ हाँ।
अब देखिए एक बार फिर से इसका होल स्क्वायर ऐड करेंगे तो ए स्क्वायर यानी कि सेवन का square forty nine plus B square मतलब फोर रूट थ्री का स्क्वायर तो फोर का सिक्सटीन और रूट थ्री का थ्री, सिक्सटीन थ्री ज़ा forty eight plus two into seven fourteen four जा कितना आ जाएगा भाई, टू सेवन जा फोर्टीन, फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स रूट थ्री, ये हो गया। प्लस यहाँ थोड़ा वाटर मार्क है इसलिए किनारे लिख रहा हूँ, प्लस ए का square again forty nine plus B square four का स्क्वायर सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, फोर्टी एट और माइनस टू सेवन जा फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स रूट थ्री। तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि इक्वल है। फोर्टी नाइन प्लस फोर्टी नाइन और forty eight plus forty eight, answer क्या बन गया, forty nine plus forty nine plus forty eight plus forty eight, नौ नौ अठारह, चार चार आठ एक नौ, ninety eight plus ninety six.
Ninety eight plus ninety six
Okay, तो कितना हो जाएगा ये अपने पास one ninety four. So your answer will be one ninety four.
one ninety four.
ठीक है, तो ये तो वैल्यू फाइंड करने वाला क्वेश्चन था। ट्वेंटी वन का answer yes correct answer is one ninety four. ठीक है बेटा,
सर अब फंक्शन स्टार्ट करें?
बेटा ये ख़त्म कर लेते आज तो पूरा हो जाता ना, फंक्शन मुझे करना तो है, है ना, इस इसके दो तीन क्वेश्चन ही हैं।
मतलब फंक्शंस के बेसिक्स वगैरह और फिर मेरी कोचिंग की शीट क्योंकि मेरा टेस्ट है परसों।
ओके ठीक है, तो इसको बीच में छोड़ के फंक्शन स्टार्ट कर दें।
मतलब दो तीन क्वेश्चन ही बचे मैं करके देख लूंगी नहीं बनेंगे तो पूछ लूंगी।
ओके नो प्रॉब्लम बेटा, चलिए ठीक है, क्लियर ये हो गया। इसको लिखना चाहेंगे आप?
हाँ।